हेलो दोस्तों, देखिए आज मैंने ये स्लीव्स के जो है मेजरमेंट मैंने आपको सोचा बता दूँ और ये इसका पहले भी मैंने कई पार्टों में इसका स्वेटर का मैंने बता दिया है आपको। तो ये अगर आपको मेरे मेरे वीडियोस से अगर आपको थोड़ी भी हेल्प मिलती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, जो भी आपको कुछ पूछना हो, कुछ बताना हो। तो देखिए मैंने ये स्लीव्स बनाई है, सात से नौ साल के बच्चे के लिए ये बनाई है। तो ये मैंने जिस भी बच्चे के लिए बनाई है उसकी एज अभी साढ़े सात साल है। तो मैंने थोड़ा बड़ा ही स्वेटर बनाया है। जैसे आप अपने बच्चे के हिसाब से देख सकती हैं, अगर आपको बड़ा लगता हो तो आप थोड़ा छोटा भी कर सकती हैं। तो मैंने थोड़ा बड़ा बनाया, जितना मैंने ये जैसे ये इतना बॉर्डर है तो लगभग इतना बड़ा स्वेटर है बच्चे के हाथ से कि वो कम से कम दो साल तो ये स्वेटर पहने ही पहने। तो वो आप अपने हिसाब से लंबाई लंबाई देख लीजिएगा, लेकिन मैं जो मेजरमेंट बता रही हूँ, जो मैंने बताया है, तो मैं आपको वैसे ही बताऊँ बताऊँगी कि मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले देखिए तो बॉर्डर से हम शुरू करते हैं। तो पहले बॉर्डर में तो मैंने सेम वही जो जैसे मैंने स्वेटर में बनाया है, पहले मैंने 58 फंदे डाले हैं। 58 फंदे डिज़ाइनर फंदे डालने के बाद मैंने दो इंच का बॉर्डर बनाया है। और दो इंच का बॉर्डर बनाने के बाद मैंने ये देखिए दस दस सिलाई का ये जो येलो कलर मैंने लगाई है, ये दस सिलाई लगाई है। फिर उसके बाद देखिए ये दो सिलाई में ये डिज़ाइन डाली है। तो स्वेटर में तो मैंने पूरी फुल डिज़ाइन डाली है, लेकिन मैंने सोचा कि आस्तीन में स्लीव्स में थोड़ा डिफरेंट करूँ, तो इसीलिए मैंने ऐसे डिज़ाइन डाली है। आपको अगर अच्छी लगती है तो आप भी बनाइएगा, वरना आप अगर स्वेटर के जैसे मैंने स्वेटर में डाली, अगर पूरा आप बनाना चाहें आस्तीन में तो आप वैसे भी बना सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने दो इंच का बॉर्डर बनाने के बाद 58 फंदे ये डाला हुआ है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर जब पहले मैंने येलो कलर लगाया तो मैंने डायरेक्ट यहाँ पे चार फंदे बढ़ाए हैं। तो एक यहाँ फंदा बढ़ा है, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ। ये चार फंदे बढ़ाने के बाद मैंने सीधा उल्टा पूरी दस सिलाइयाँ कंप्लीट की है। उसके बाद मैंने ये डिज़ाइन डाली है। तो डिज़ाइन देखिए कैसे डालेंगे। सबसे पहले तो मैंने बीच में सेंटर में डिज़ाइन डाली है, इधर और इधर हमें फंदे बढ़ाने, इसलिए मैंने सिर्फ सेंटर के में सेलेक्ट किया कि डिज़ाइन हम डालें।
तो देखिए यहाँ पे मैंने जो है ये डिज़ाइन सेंटर में सेलेक्ट की है। आप चाहें तो पूरे में बना सकते हैं। मैंने इसलिए सेंटर में सेलेक्ट की कि साइड में हमें फंदे बढ़ाने हैं, तो फिर थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ता है। वैसे तो डिज़ाइन बनी जाती है, लेकिन मैंने सोचा थोड़ा अलग सी डिज़ाइन लगेगी। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने डिज़ाइन डाली। तो पहले तो मैंने ये सत्रह फंदे सादे बुने, फिर यहाँ पे बीच में मैंने सेंटर के तीस फंदों में थर्टी फंदों पे ये डिज़ाइन डाली है। अब इधर चाहे जितने फंदे हों दोनों साइड में, बीच में हमें सेंटर जो है इसमें थर्टी फंदों पे ये डिज़ाइन डलेगी, जहाँ तक आप डालना चाहें। तो मैंने देखिए ऐसे बनाते हुए, और ये देखिए ये जो येलो कलर है वो तो हमारा जो है दस सिलाई है, ये ग्रीन कलर दो सिलाई। लेकिन जो फंदे बढ़ेंगे, ये मैं ये देखिए ये बच्चों वाली वूल है, बेबी वूल है ये वर्धमान की, तो ये जो है पतली होती है, तो इसलिए मैंने ऐसे तो हम चार सिलाइयों पे फंदे बढ़ाते हैं, तो मैंने इसमें आठ सिलाइयों पे फंदे बढ़ाए हैं। तो फिफ्टी एट फंदे हैं। उसके बाद मैंने यहाँ चार बढ़ाए, फिर आठ सिलाइयाँ बनाने के बाद बढ़ाए, और उसी तरीके से ध्यान रखते हुए सब आठ आठ सिलाइयों पे मैंने पूरे फंदे बढ़ाए हैं। आप अपने हिसाब से बच्चे बच्चे की हेल्थ, बच्चे की लंबाई के हिसाब से भी आप स्लीव्स की लंबाई देखेंगी। जिस बच्चे के लिए मैंने बनाया है उसके हिसाब से ये बिल्कुल परफेक्ट है, बस थोड़ी सी बड़ी है जो कि बच्चा अगले साल भी पहन सके। तो आप अपने हिसाब से बनाइएगा, मैं आपको मेजरमेंट बता रही हूँ जो मैंने बनाया है। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरा जो है बनाते हुए जो मोंढे तक हमें करना है, पूरी लंबाई मोंढे तक मैंने चौदह इंच बना ली है। और मोंढे तक मैंने जो आठ आठ सिलाइयाँ बताई हैं बढ़ाते हुए मैंने बनाया है। और यहाँ पे मैंने शुरू में ये जो इतनी जो दो इंच का है, तो यहाँ पे मैंने छः छः सिलाइयों पे बढ़ाई है। तो यहाँ मोंढा जो घटा है तो यहाँ पे मेरे नौ नाइन्टी फोर फंदे पूरे टोटल हो गए। यहाँ तक नाइन्टी फोर फंदे पूरे टोटल हो गए। उसके बाद हमने जैसे स्वेटर में घटाया था चार तीन दो एक, वैसे ही मोंढे की कटिंग की है। और जब हम लास्ट में एक करते हैं उसके बाद जो है हर एक सिलाई पे सीधी उल्टी तरफ से एक एक फंदा घटाते हुए यहाँ तक मैं आ गई हूँ। तो यहाँ तक आपको देखना होगा कि लंबाई हमारे जो मोंढा है उसमें हम नाप भी लेते हैं। तो यहाँ से तो यहाँ तक तो चौदह इंच है, और यहाँ से यहाँ तक देखिए ये जो यहाँ से यहाँ तक का हमारा जो है पूरा साढ़े पाँच इंच है। तो साढ़े उन्नीस इंच की ये आस्तीन की पूरी फुल लेंथ है। तो आप अपने बच्चे के हिसाब से ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आप अपने बच्चे के हिसाब से मोंढे की लंबाई स्वेटर की लंबाई भी रखिएगा। बच, कुछ बच्चे होते हैं थोड़ा हाइट ज़्यादा होती है, सात साल में भी वो अच्छी हाइट होती है, कुछ बच्चों की कम होती है, तो उस हिसाब से बनाइएगा। तो पूरी लेंथ साढ़े उन्नीस इंच है, चौदह इंच मोंढे तक है बॉर्डर से लेकर, और मोंढा जहाँ से घटा है वहाँ से लेकर साढ़े पाँच इंच है, तो साढ़े उन्नीस इंच की ये लेंथ है। तो यहाँ पे जब साढ़े पाँच इंच हो जाएगा तो यहाँ पे जितने भी फंदे बचेंगे आप उसको बंद कर दीजिएगा और बस ये हमारी स्लीव्स तैयार हो गई। और आप जो है जैसे आपको अगर ये जो मैंने मेजरमेंट बताया वो अगर आपको सही लगता है तो आप ऐसे बनाइएगा। आपका बच्चा जिस हिसाब से हो, लंबा हो, थोड़ा हाइट कम हो, उस हिसाब से देख लीजिएगा। और मैं बता दूं ये दो इंच के लगभग इस आस्तीन की लंबाई ज़्यादा है, जिस बच्चे के लिए मैंने बनाया है ये दो इंच समझिए इतनी ज़्यादा है लेंथ इसकी, क्योंकि मैंने थोड़ा बड़ा ही स्वेटर बनाया है, बिल्कुल बच्चे के नाप का नहीं बनाया है। तो इसलिए मैं बार-बार कह रही हूँ कि आप अपने बच्चे के नाप के हिसाब से लंबाई घटा और बढ़ा लीजिएगा। तो आज मैंने स्लीव्स की भी आपको बता दी है। अब फुल स्वेटर का वीडियो मैं आपको किसी दिन और बता दूंगी कि मैं पूरा उसमें आपको पूरा फुल स्वेटर जो बना हुआ है वो एक साथ में आपको दिखा दूंगी। अब ये नहीं मैं बता सकती कि मैं कब बताऊंगी, आपको भेजूंगी वीडियो जो भी है यूट्यूब पे मेरे। तो आप स्लीव्स, आप जो लोग ने मेरे स्वेटर को पसंद किया वो तो स्लीव्स ही बना चुके होंगे। आज मैंने ये वीडियो डाली है, जो नए मेरे व्यूवर्स हैं, जो मेरे नए सब्सक्राइबर हैं, उनके लिए मैं बता रही हूँ और सबके लिए बता रही हूँ कि आप अपने बच्चे के हिसाब से लंबाई घटा और बढ़ा लीजिएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए, और अगर आपको कुछ भी हेल्प मिलती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। Thank you.